मकान बनाने के लिए जाते हैं, मकान कंस्ट्रक्ट करते हैं, हमें खुद नहीं पता होता है कि SAPTIC TANK का काम क्या है और अगर हम SAPTIC TANK बनाएंगे तो कैसे बनाना चाहिए, कौन सा डिज़ाइन में हमें बनाना चाहिए और SAPTIC TANK काम कैसे करता है, ये भी बहुत सारे लोगों को पता नहीं है। बहुत सारे लोगों को, अगर मैं आप लोगों को कहूँ कि SAPTIC TANK आपकी तब तक फेल है जब तक आपके बगल में SAPTIC TANK के साथ आप लोग सोकेज पिट नहीं खोदोगे। तो अब हमें समझना है SAPTIC TANK और सोकेज पिट, इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है और कौन सा किस हिसाब से काम करता है। जब तक हमें ये समझ नहीं आएगा तो हम अपने कंस्ट्रक्शन को सेफ नहीं रखते हैं। अगर हम अंदर से कितना भी हैवी टाइलिंग करेंगे, बाथरूमों के अंदर, कमरों के अंदर कितना भी मॉडिफिकेशन करेंगे, जब इस्तेमाल में लाएंगे तो इस्तेमाल लाना मुश्किल हो जाएगा। तो वो सारा चीज़ जान के मैं इस वीडियो में डिटेल देना चाहता हूँ सोकेज पिट और SAPTIC TANK को लेके। याद रहेगा हमेशा SAPTIC TANK जब हम बनाते हैं तो कैसे हमें उसको डिज़ाइन करना होगा, मैं समझाता हूँ आगे चल के। कर सब बंद। मकान मुझे यहाँ पे बनाना है और इसमें मुझे देखना है बाथरूम कितने हैं, उस हिसाब से हमें डिज़ाइन करना होगा SAPTIC TANK। तो SAPTIC TANK के लिए हमें पहले डिसाइड करना है कि मेरा प्लिंथ कहाँ तक रहेगा ओपन, उस हिसाब से मुझे SAPTIC TANK का डिज़ाइन देना है, हाइट देनी है। अब बात यहाँ पे आ रही है कि SAPTIC TANK को हम क्यों तीन भाग में अंदर से डिस्ट्रीब्यूशन देते हैं। जो पहला भाग होता है, जो पहला हमारा उसका डब्बा होता है, पहले वाले डब्बे के अंदर हम सारा टॉयलेट के सेप्टिक जो होता है उसके अंदर डालते हैं। सेप्टिक असल में किसी और चीज़ का वर्ड है, लेकिन टैंक सबको जो भी कहते हैं, तो SAPTIC TANK को टोटल मिला के एक स्टोरेज टैंक के तौर पे हम माने जा सकते मानते हैं। SAPTIC TANK को जब हम बनाते हैं एज ए स्टोरेज टैंक हम इसको बना सकते हैं। अब इसका वेस्टेज कहाँ जाएगा वो भी मैं बताऊंगा। SAPTIC TANK को हमने तीन हिस्से में भाग किया और तीन हिस्से कर, भाग करने के बाद जो पहला भाग है उसको हमें नीचे से उसका आउटपुट देना है, यानी कि फ्लोर के वहाँ से जो SAPTIC TANK होगा उसके फ्लोर के वहाँ से हमें पहला भाग देना है, पहला आउट इसका पहले डब्बे का आउटपुट देना है। फिर रही दूसरे की बात, दूसरे वाले को हमें ऊपर से देना है और तीसरा वाला जो है उसको हमें ऑलरेडी ऊपर से ही देना है, क्योंकि उसको फिर करेक्ट कनेक्ट हमें करना है सोकेज पिट के साथ। अगर हम उसको सोकेज पिट के साथ कनेक्ट नहीं करेंगे तो ये सिर्फ स्टोरेज ही रह गई है हमारा SAPTIC TANK। इसलिए याद रखिएगा। अब बात है कि SAPTIC TANK अगर हम बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे, कौन सा डिज़ाइन देंगे उसको, वो भी मैं आप लोगों को डिफाइन कर। SAPTIC TANK को हम स्क्वायर, रेक्टेंगल स्क्वायर में हम इसलिए बनाते हैं कि हमारा जो क्वांटिटी होता है वो बहुत कम होता है।
अगर होटल होगा, बड़ा कमर्शियल साइट होगा, तो वहाँ पे आप लोगों का SAPTIC TANK स्क्वायर में नहीं टिकेगा ज़्यादा टाइम। वही वजह होता है फिर फट जाता है, फेल हो जाता है। उसका फेल होने का क्या-क्या वजह है मैं बताता हूँ। अगर हमारे पास कमर्शियल साइट है तो हमें राउंड शेप में उसको बनाना होगा, अंदर से उसके पोर्शन जैसे बनानी है सेम वैसे ही फिटिंग, अंदर, अंदर की जो डिजाइनिंग है सेम वैसे ही डिज़ाइन करना है, लेकिन राउंड शेप में हमें बनाना है। जब हम सोकेज पिट को राउंड शेप में बनाते हैं तो उसके पीछे भी लॉजिक है, उसके पीछे इंजीनियरिंग का लॉ क्या है। हम इसको जब राउंड शेप देते हैं, ये आज की नहीं है, जब ब्रिटिश का ज़माना था तब से राउंड शेप में देखा होगा आप लोगों ने। अगर आप लोगों ने देखा होगा एक वीडियो डॉक्टर मुजफ्फर राजा साहब का, उसने एक जगह वो दिखाया था वो कुआँ, तो वो भी राउंड में था। तो वहाँ से हमें इंडिकेशन सीधा मिलता है कि राउंड के बगैर हम इसको नहीं बना सकते हैं। क्यों? जब हम ज़मीन के अंदर कोई चीज़ खोदेंगे तो उसके अंदर हमें फिर लिक्विड पानी, लिक्विड जो भी हमें रखना होगा उसको हमें राउंड में बनाना होगा। क्यों? वो वरना करेगा नेगेटिव प्रेशर क्रिएट। जब भूकंप आएगा तो भूकंप आने के टाइम पे ये पानी हिल जाएगा आसपास में, तो उसका नेगेटिव प्रेशर क्रिएट हो जाएगा स्क्वायर वाले कोनों के अंदर। याद रखिएगा ये चीज़, उस सूरत में वो फट सकता है। तो अब अगर आप लोगों को बनाना होगा SAPTIC TANK, तो उसको आप लोगों को बनाना है मॉस कंक्रीट में। अब बात है मॉस कंक्रीट है क्या। मॉस कंक्रीट आप लोगों को बनाना है, या तो आपको SAPTIC TANK डिज़ाइन बनाना है जो उसको कंक्रीट डालोगे, मैश जो डालोगे, या उसको एम ट्वेंटी देना है या एम फिफ्टीन देना है। इन दोनों के बीच में आप टिकेगा, आप वो चीज़ें टिकेगा। अगर आपके लैंड में आसपास वाटर लेवल ज़्यादा हाई है तो आप लोगों को एम ट्वेंटी से भी नज़दीक अगर कोई होगा, एम टेन, अ, के करीब अगर कोई भी आप लोगों को ऐसा नज़र आएगा, केमिकल, अ, कोई रेशियो निकल के आएगा लैब से देखो, तो उसका डिज़ाइन आप लोगों को उसमें वो कंक्रीट इस्तेमाल करना होगा, ताकि वाटर का जो वाटर लेवल जो है ये अपना प्रेशर बनाता है ज़मीन के अंदर। और ज़मीन के अंदर जब भी हम खोदते हैं टैंक तो ज़मीन भी आसपास में प्रेशर लेता है इसको, तो प्रेशर देने की सूरत में वो फेल हो जाएगा कल। अब बात है SAPTIC TANK के साथ सोकेज पिट क्यों ज़रूरी है। SAPTIC TANK सिर्फ काम देता है हमें, सिर्फ और सिर्फ इतना ही काम देता है कि हमें इसके अंदर पानी स्टोरेज होता है, उसके बाद वो कंपोस्ट होता है, ख़राब हो जाता है, डस्ट हो जाता है। तो उस जब कंपोस्ट हुआ उसके बाद उसका जो डिवाटर होता है, जो नहीं कि पूरा टैंक फुल होके जब वो उसका पानी बन जाएगा उसके सेप्टिक का, तो वो ड्रेन होता है सोकेज पिट के अंदर, और सोकेज पिट के वहाँ से फिर वो काम करता है। सोकेज पिट के अंदर उसके हम स्टोन वर्क करते हैं, स्टोन वर्क से ग्लास शेप में बनाते हैं उसको, तो ग्लास शेप के अंदर भी बहुत सारे फ़ायदे हैं।
क्यों बनाते हैं हम उसको ग्लास शेप, ये आप लोगों को ज़रूर पता होना चाहिए। अगर पता नहीं है कमेंट ज़रूर कर लीजिएगा, मैं आप लोगों को बता दूंगा बाकी डिटेल। क्यों बनाते हैं हम उसको ग्लास शेप में और कैसे रहेगा हमारा कामयाब, कैसे करता है सोकेज पिट काम, उसके लिए अलग से वीडियो आएगा। तब तक दीजिएगा भाई को इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।